क्योंकि लिखा है जो सत्य को जानकर फिर से गलती करे वो यीशु मसीह को अपने पांव से रौंदता है और यीशु मसीह की आत्मा का अपमान करता है। तो मैं पूछना चाहूंगा, अगर आपके घर में आपके लोग पिताजी का, पति पत्नी, मां बाप का या फिर किसी कंपनी के बॉस का अगर कोई अपमान करे तो बाकी मेंबर्स क्या चुप बैठते हैं? जी नहीं बैठते। अगर कोई व्यक्ति मसीह में होकर यीशु को पांव से कुचल रहा है, आपको गुस्सा क्यों आया जब यूदा इस्करियोत ने यीशु को तीस चांदी के सिक्के में बेचा? क्योंकि आपको पता चला इसने गलत किया, वो गुस्सा जायज था। आपको गुस्सा पतरस के ऊपर क्यों आया जब उसने यीशु का इनकार किया? क्योंकि वो गुस्सा जायज था। आज भी तब तो तब था फिजिकल, लेकिन आज स्पिरिचुअल लोग यीशु को पांव से रौंद रहे। अब आप मुझे बताइए, DANIEL RAJ को, पॉल को, गिल को, रमे नरेंद्र को गुस्सा क्यों नहीं आएगा? और हमको जो अभी देख रहे हैं पांच सौ पचास लोग, हमको गुस्सा क्यों नहीं आएगा? हमको भी गुस्सा आएगा। वो छोड़िए, यीशु कहता है हाथ ठोकर खिलाए हाथ काट दे, अगर तेरा आंख ठोकर खिलाए आंख निकाल दे। और कहता है लूका सत्रह एक में, यदि कोई दूसरों को ठोकर खिलाए, लिखा है हाय उसके ऊपर, इंग्लिश वर्ड है वो अपॉन हिम, इसका मतलब है वो श्रापित हो। अब आप सोच के देखिए, ठोकर किसके लिए खिला रहा है? मसीह से अलग कर रहा है। और यीशु कहता है कि उसको गले के, उसके गले में चक्की का पट्टा यानी कि पत्थर डालकर उसको गहरे समंदर में डाल दिया जाए। इसका मतलब क्या है?